Hello friends, myself Dr. Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty nose surgeon. दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे Septal Perforation क्या है, Septal Perforation क्यों Septal Perforation होता है and what is the management of the septal perforation. दोस्तों बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले ऐसे अनेक उपयोगी वीडियोज़ की जानकारी आपको मिलती रहे। दोस्तों Septal Perforation बेसिकली एक ऐसी प्रॉब्लम है जिससे कहीं ना कहीं हमारे जो युवा हैं या जैसे हमारी जो दैनिक ज़िंदगी है, बहुत बार पेशेंट को होता है तो उसको जो है बहुत चीज़ों के लिए सफ़र करना पड़ता है। इसलिए सबसे पहले ही हम ये जानेंगे क्या है Septal Perforation. दोस्तों Septal Perforation एक नोज से रिलेटेड प्रॉब्लम है, जो हमारा नाक के बीच में जो ये पार्टीशन होता है जिसको हम septum बोलते हैं, ये septum क्या है कि एंटायर जो है दोस्तों इंटैक्ट रहना चाहिए, जिससे दोनों nasal cavity सेपरेट रहें और हमारा जो नेजल वॉल है हमारे को पार्शियली एक नोज से ब्रीदिंग आता है, फिर कुछ टाइम तक ये रेस्ट करता है, फिर दूसरे नोज से ब्रीदिंग होता है। तो इसलिए हमारे को जो नोज के बीच में septum है उसकी गॉड ने उसकी नीड जो है वो उसकी ज़रूरत बनाई है। दोस्तों बहुत बार जो है इस septum में एक बड़ा होल हो जाता है जिसको हम Septal Perforation बोलते हैं। अगर दोस्तों कारण की बात करते हैं तो इसमें जो है इसका जो कॉमनेस्ट जो इसका कारण है वो है बेसिकली जो है आफ्टर द सर्जरी है और ट्रॉमा है। वो ट्रॉमा आइदर कोई एक्सीडेंट के कारण भी हो सकता है या वो हो सकता है कि कई बार के जाए septum की सर्जरी या कोई नोज की जो सर्जरी कराई है उस नोज सर्जरी की डिफ़ॉल्टी टेक्निक के कारण मान लो, या कई बार क्या है पेशेंट की प्रॉब्लम जो है वो प्रिकॉशंस यूज में नहीं लेने के कारण मान लो, बट मोस्टली जो उसका कारण होता है वो टेक्निकल रीजन होता है, यानी जो सर्जरी की प्रॉपर टेक्निक नहीं होती है, या कई बार जो है वो सर्जरी के बाद में नोज में इन्फेक्शन हो जाता है जिसको हम सेप्टल हीमेटोमा बोलते हैं, उसके कारण भी हो जाता है। दोस्तों बहुत बार क्या है नोज पे कोई ट्रॉमा हो जाता है या कई बार क्या होता है कि जो पेशेंट जो डायबिटिक होते हैं उनमें ज़्यादा चांसेज होते हैं कि नाक का जो हमारा septum है उसके ऊपर जो म्यूकोजा है, जो अंदर की चमड़ी जिसको हम बोलते हैं, उसके बीच में पस फॉर्मेशन हो जाता है और वो पस फॉर्मेशन होने के कारण वहाँ पे जो वो cartilage का पार्ट है वो कोलैप्स हो जाता है, वो ख़त्म हो जाता है, वो डैमेज हो जाता है, जिसको हम जो है और septum में जो बड़ा होल हो जाता है उसको हम Septal Perforation बोलते हैं। दोस्तों इसके कारण क्या कॉन्सिक्वेंस हो जाए? फर्स्ट दोस्तों अगर पेशेंट जो है नोज़ में एक फिंगर देता है तो उसको इस नोज़ में अगर हम फिंगर देते हैं तो इधर वाले नोज़ में हम फील नहीं कर सकते, वो पेशेंट अगर पास करेगा तो इधर वाले नोज़ में वो फील कर सकता है।
बहुत बार जो Septal Perforation होता है उसके मार्जिन से दोस्तों पेशेंट को बार बार ब्लीडिंग होता है, उसको वहाँ पे क्रस्ट बनते हैं, खरोंट ज़्यादा बनते हैं, बहुत बार फाउल स्मेलिंग भी होती है। और दोस्तों कई बार क्या है, लंबे समय तक जब ये परफोरेशन होता है तो हमारा जो नोज का जो ब्रिज है उसका सपोर्ट ख़त्म होने के कारण नोज बीच में से से बैठ जाता है, जैसे स्कूपिंग अपीयरेंस हो जाती है। बहुत बार सैडल नोज हो जाता है, जैसे किसी मकान का अगर आप पिलर आप हटा दोगे, उसका सपोर्ट हटा दोगे तो वो बीच में उसमें बम्प आ जाएगा, लंप आ जाएगा, तो इस टाइप में नोज बैठ जाता है। बहुत बार दोस्तों उसके कारण जो हमारे युवा जो लोग हैं जिनको बहुत बार क्या है कैरियर में प्रॉब्लम आती है, क्योंकि अगर आप एक यंग आर्मी एस्पिरेंट हो, आप एयरफोर्स में जाना चाहते हो, आप पायलट बनना चाहते हो, तो आपका septum that should be intact. आपका नोज जो है मेडिकल में बिल्कुल नोज के लिए जो septum है वो सेंटर में होना चाहिए और उसमें कोई परफोरेशन नहीं होना चाहिए। इसलिए दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है ये कई बार आपके कैरियर से रिलेटेड भी ऐसी होती है जिससे हमें बहुत निराशा होती है। दोस्तों अब है इसका इलाज क्या है Septal Perforation का मैनेजमेंट। दोस्तों इसका जो Septal Perforation का मेडिकली कोई treatment नहीं है, इसका सर्जिकली ही treatment है, इसकी सर्जरी की जाती है। और इसमें सर्जरी के लिए इसको जो ठीक करते हैं तो इसके लिए हमें ग्राफ्ट की ज़रूरत होती है। ये जो ग्राफ्ट है वो हमें जो है रिब cartilage, जो हमारा रिब का जो पोर्शन है उसका पार्शियली पार्ट हमें हार्वेस्ट करके और वो जो हमारा जितना परफोरेशन है उसकी साइज़ का मेजरमेंट करके और उसका एक दोस्तों एक फ्रेमवर्क बनाया जाता है। और उस फ्रेमवर्क को जो ओपन राइनोप्लास्टी यानी नोज़ को ओपन करके और उसको वहाँ पे सेट किया जाता है और यहाँ पे जो है रेक्टस फेशिया या जो टेम्पोरल फेशिया है उससे दोनों तरफ उसको कवर किया जाता है। नोज़ के बीच में जो है बड़ी जटिल प्रक्रिया है जिसमें क्या है कि जो है वो अंदर का फ्लैप लेके उसको कवर किया जाता है, क्योंकि दोस्तों ये जो प्रक्रिया है इस सर्जरी की बहुत जटिल होती है, इसलिए अमूमन इसको बहुत कम लोग कर पाते हैं। और कई बार क्या है सारी अच्छी टेक्निक के बावजूद भी जो है नया जो हम ग्राफ्ट लगाते हैं, जो नई cartilage लगाते हैं, वहाँ पे ब्लड सर्कुलेशन नहीं स्टार्ट हो पाता। बट अच्छी टेक्निक से अगर हम करते हैं एंड सब कुछ अच्छा होता है तो अमूमन ये क्या है कि बंद हो जाता है। सो दोस्तों सर्जरी के माध्यम से करीब करीब ये अगर हम सर्जरी की बात करते हैं तो ये जो सर्जरी है वो करीब जो है दो से तीन घंटे की सर्जरी होती है अगर septum में बड़ा परफोरेशन होता है। एंड बहुत सारे लोगों का ये भी सवाल होता है कि इस सर्जरी को कराने में कितना चार्ज लगता है। दोस्तों ये एक जटिल सर्जरी होती है, सर्जन के लिए भी बड़े जो है उसमें टाइम लगता है एंड ये डिपेंड करता है कि आपका परफोरेशन कितना बड़ा है। फिर भी अगर आप मान मान के चलो तो इंडिया में पचास हज़ार रुपये से लेके करीब जो है जो है लाख दो लाख रुपए तक इसका जो है चार्ज किया जाता है। डिपेंड करता है पेशेंट की सिचुएशन क्या है, पेशेंट का जो है वो परफोरेशन कितना बड़ा है। सो दोस्तों बट सर्जरी के माध्यम से जो है इसको जो है ठीक किया जाता है। बट यह जो सर्जन है वो पूरा थ्री डी नॉलेजेबल होना चाहिए एंड पेशेंट भी इसके लिए रेडी होना चाहिए कि आप अपनी तरफ से बेस्ट कर रहे हैं, आगे जो भी होगा उसको हम देखेंगे, ठीक है ना। बहुत बार इसमें जो है पेशेंट का सवाल होता है कि सर इसमें गारंटी है कि ये ठीक हो जाएगा। दोस्तों ऐसा कहीं नहीं है, क्योंकि जो हमारी बॉडी से रिलेटेड जो सर्जरी होती है उसमें हम चीज़ को इम्प्रूव करते हैं, इसमें कोई गारंटी या ऐसा नहीं होता है। सो दोस्तों, I, I, I think this information regarding the septal perforation is useful for you and you can share this information regarding the septal perforation to your family and friends just to create awareness about the septal perforation management. And आपका कोई सवाल है regarding the septal perforation, you can put my comment box, definitely I reply. Thank you.